प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Cannes Film festival में Sudha Reddy जी की red carpet अपीयरेंस के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। Sudha Reddy मूल रूप से हैदराबाद की रहने वाली हैं। सुधा एक फिलेंथ्रोपिस्ट हैं। फिलेंथ्रोपिस्ट का मतलब होता है वो पसंद जो दान चैरिटी करके ज़रूरतमंद लोगों की मदद करता है। Sudha Reddy के पति मेघा कृष्णा रेड्डी हैं, जो कि एक अरबपति हैं। सुधा फिलेंथ्रोपी के अलावा मेघा ग्रुप ऑफ इंडस्ट्रीज और ट्रूजेट एयरलाइन का कामकाज भी संभालती हैं। अभी वह फ्रांस में चल रहे Cannes Film festival में शामिल हुई है, जिसकी तस्वीरें उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पेज पर शेयर की है। उन्होंने लिखा है कि वह पहली बार Cannes Film festival में शामिल हुई है और उनका एक ड्रीम पूरा हुआ है। Cannes Film festival में अलग अलग मूवीज़ के प्रीमियम शो ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। सेलिब्रिटीज इन प्रीमियर को अटेंड करने के लिए red carpet से होकर गुजरते हैं। Sudha Reddy जी ने मेनली दो मूवीज़ के प्रीमियम शो अटेंड किए और दोनों ही में अलग अलग खूबसूरत ड्रेसेस पहनी है। एक ड्रेस pink कलर की साड़ी है जिसमें एक्स्ट्रा झालर लटक रही है। ब्लाउज पर भी बेहतरीन एम्ब्रॉयडरी वर्क किया हुआ है। बैक साइड में एक खूबसूरत pink कलर फ़ैन भी लगा रखा है। उन्होंने हाथों में भी pink कलर के शाइनिंग ग्लव्स पहने हुए हैं। साड़ी पर भी स्पार्कलिंग बेडवर्क किया हुआ है। कुल मिलाकर यह एक बेहद खूबसूरत और महंगी एलिफेंट साड़ी ड्रेस लग रही है। दूसरी ड्रेस सिल्वर कलर की है जिसमें स्लाइवर्स पीछे तक हैंग करते हुए आ रहे हैं। ये एक एम्ब्रॉयडरी की हुई शैंडलियर ड्रेस है, जिसे नीता लुल्ला ने डिज़ाइन किया है। इस ड्रेस में वो किसी क्वीन से कम नहीं लग रही हैं। तो दोस्तों, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको Sudha Reddy की ये ड्रेस और लुक कैसे लगे। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching दोस्तों, लव you.